हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आप UP TET, CTET, super TET, MP TET Varg 3 या रीट की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखें। आज इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं हिंदी के टॉप 25 क्वेश्चंस जो परीक्षा की दृष्टि से सभी महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों, आज के वीडियो के सभी प्रश्न आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेंगे, आप वीडियो को पूरा देखें और लास्ट में आप अपना स्कोर जरूर कमेंट करके बताएँ कि आपने कितने क्वेश्चंस का करेक्ट आंसर दिया है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्क्रीन पर है। सभी के लिए स्कूलों में सभी की शिक्षा निम्न में से किसके लिए एक टैगलाइन हो सकती है? सभी के लिए स्कूलों में सभी की शिक्षा निम्न में से किसके लिए एक टैगलाइन हो सकती है? ऑप्शंस हैं दोस्तों आपके पास संवेदी शिक्षा, सहयोगी शिक्षा, समावेशी शिक्षा, विशेष शिक्षा। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, समावेशी शिक्षा। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है। Very very most important question note कर लें। सभी के लिए स्कूलों में सभी की शिक्षा, ये टैगलाइन हो सकती है समावेशी शिक्षा की। Next question, question number second, धारा प्रवाह, विस्तार, मौलिकता और लचीलापन किससे संबंधित कारक हैं? धारा प्रवाह, विस्तार, मौलिकता और लचीलापन किससे संबंधित कारक हैं? दोस्तों ऑप्शन है आपके पास योग्यता, प्रतिभाशीलता, अलग सोच, गति वृद्धि। अगर आप आंसर जानते हैं दोस्तों जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर सेकंड का करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों जल्दी से कमेंट करें। धारा प्रवाह, विस्तार, मौलिकता और लचीलापन किससे संबंधित कारक हैं आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रतिभाशाली। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रतिभाशाली। नोट कर लें दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Next question, question number third, प्रतिभाशाली छात्रों से संबंधित प्रश्नों पर अधिक समय बिताने के लिए कहा जा सकता है। प्रतिभाशाली छात्रों से फिर ब्लैंक संबंधित प्रश्नों पर अधिक समय बिताने के लिए कहा जा सकता है। कैसे प्रश्न? ऑप्शन है आपके पास रचनात्मक, याद करने, समझने, विश्लेषण करने। ऑप्शन आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रचनात्मकता। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा प्रतिभाशाली छात्रों से रचनात्मकता संबंधित प्रश्नों पर अधिक समय बिताने के लिए कहा जा सकता है। Next question, question number four, गणित में सीखने की अक्षमता का मूल्यांकन निम्न में से किस परीक्षण से किया जा सकता है? गणित में सीखने की अक्षमता का मूल्यांकन निम्न में से किस परीक्षण से किया जा सकता है? ऑप्शन है आपके पास योग्यता परीक्षण, निदान परीक्षण, स्क्रीनिंग परीक्षण, उपलब्धि परीक्षण। ऑप्शन आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपको बताना है।
गणित में सीखने की अक्षमता का मूल्यांकन किस परीक्षण से किया जा सकता है, आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, निदान परीक्षण। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, निदान परीक्षण। Next question, question number five, शब्द प्रेरणा शब्द के साथ अक्सर किस शब्द का एक दूसरे के बदले में उपयोग किया जाता है? आपको बताना है प्रेरणा शब्द के साथ अक्सर किस शब्द का एक दूसरे के बदले में उपयोग किया जाता है। ऑप्शन है आपके पास प्रोत्साहन, भावना, आवश्यकता, प्रेरणा स्रोत। दोस्तों ऑप्शन आपके पास है, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा आपको बताना है। प्रेरणा शब्द के साथ किस शब्द का एक दूसरे के बदले में उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर फाइव का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आवश्यकता। इसका करेक्ट आंसर होगा option number C. Next question, question number six, Chomsky के अनुसार के कारण बच्चे भाषा सीखते हैं। चॉम्स्की के अनुसार किसके कारण बच्चे भाषा सीखते हैं आपको बताना है। ऑप्शंस हैं भाषाई समाज, भाषा आकलन क्षमता, व्याकरणिक नियमों की जानकारी से ही भाषाई अर्जन क्षमता। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर क्या होगा? बच्चे भाषा कैसे सीखते हैं या किससे सीखते हैं आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, भाषाई अर्जन क्षमता। इसका करेक्ट आंसर होगा option number D. Next question, question number seven, भाषा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधि में ऑप्शन है आपके पास भाषा अर्जन की स्वाभाविक स्थिति का निर्माण होता है, मातृभाषा का निरर्थक हस्तक्षेप होता है, अतिरिक्त शिक्षण सामग्री की कोई आवश्यकता नहीं, भाषा की विविध संरचनाओं के लेखन हेतु अभ्यास पर बल दिया जाता है। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। भाषा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधि में क्या इसका करेक्ट आंसर होगा आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भाषा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधि में भाषा अर्जन की स्वाभाविक स्थिति का निर्माण होता है। इसका करेक्ट आंसर होगा option number A. Next question, question number eight, पूरक पाठ्य पुस्तक का उद्देश्य है। जो पूरक पाठ्य पुस्तक है उसका क्या उद्देश्य होता है आपको बताना है। ऑप्शन है आपके पास बलपूर्वक पढ़ना, वाचन अभ्यास, गंभीर साहित्य पढ़ना, अतिरिक्त गृह कार्य देना। ऑप्शन आपके पास है दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर एट का दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होगा आपको बताना है। पूरक पाठ्य पुस्तक का उद्देश्य है, क्या उद्देश्य है पूरक पाठ्य पुस्तक का आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एट का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वाचन अभ्यास। इसका करेक्ट आंसर होगा option number B. Next question, question number nine, निम्न में से अनुकृति का विलोम शब्द है। आपको अनुकृति का विलोम शब्द बताना है। ऑप्शन है आपके पास वास्तविक, तथ्यपरक, अग्रकृति, प्रतिकृति। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। Very very most important question, अनुकृति का विलोम शब्द बताना है।
क्वेश्चन नंबर नाइन का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुकृति का विलोम शब्द प्रतिकृति होता है। इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, नोट कर लें। Next question, question number ten, ये मिस प्रिंट हो गया है, शुद्ध शब्द नहीं, इसमें आपको अशुद्ध बताना है कि अशुद्ध शब्द कौन सा है। अशुद्ध शब्द बताना है। ऑप्शन है आपके पास कार्यक्रम, अनाधिकार, विच्छिन्न, आशीर्वाद। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। इस क्वेश्चन में आपको अशुद्ध शब्द बताना है कि अशुद्ध शब्द कौन सा है। इनमें से जो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं उनमें से अशुद्ध शब्द कौन सा है। ऑप्शन है आपके पास कार्यक्रम, अनाधिकार, विच्छिन्न, आशीर्वाद। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर टेन का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जो अनाधिकार शब्द है वो गलत है, इसमें ना बड़ा नहीं छोटा होता है, अनधिकार होता है। Next question, question number eleven, निम्न में से महाप्राण वर्ण है। ये जो आपको वर्ण दिए गए हैं आपको बताना है कौन सा महाप्राण है। ऑप्शन है आपके पास बड़ा आ, का, था, चा। जो स्पर्श व्यंजन होते हैं आपको बताया था कि जिसको पांच वर्गों में डिवाइड किया गया है, का वर्ग, चा वर्ग में, उन्हीं में अल्प प्राण और महाप्राण में भी डिवाइड किया गया है। तो आपको बताना है कि जो वर्ण दिए गए हैं इनमें से कौन सा महाप्राण है। महाप्राण दोस्तों वो होते हैं स्पर्श संघर्ष व्यंजन, स्पर्श व्यंजन है जो डिवाइड किया उन, उनका पहला, उनका दूसरा और चौथा, दूसरे और चौथे वर्ग होता है जो लाइन, उसमें महाप्राण होते हैं। जैसे कि इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी था। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी था है जो ता वर्ग में आता है, ता था, ता, ता के बाद था, तो जो ता होता है वो अल्प प्राण होता है, था होता है महाप्राण होता है। Next question, question number twelve, कवि बिहारी किस रस के मुख्य कवि हैं? कवि बिहारी हैं वो किस रस के मुख्य कवि हैं आपको बताना है। ऑप्शंस हैं करुण रस, वीर रस, शांत रस, श्रृंगार रस। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी श्रृंगार रस। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी श्रृंगार रस। जो कवि बिहारी हैं वो श्रृंगार रस के मुख्य कवि हैं। Next question, question number thirteen, पठन कौशल से अभिप्राय है। जो पठन कौशल है उसका क्या अभिप्राय है? ऑप्शन है आपके पास लिपि चिन्हों की पहचान, पढ़कर समझना, शब्दों को पढ़ना, वाक्यों को पढ़ना। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। Very very most important question, पठन कौशल से क्या अभिप्राय है आपको बताना है।
पठन कौशल का मीन्स हुआ पढ़ने में कौशल, इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पढ़कर समझना। जब पठन कौशल यानी पढ़ने में कौशल हो जाए, दक्षता प्राप्त कर लें, तो उसका क्या अभिप्राय निकलेगा कि पढ़कर समझना, पढ़कर समझ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, पृथक पृथक समजातीय समूहों के व्यक्तियों के प्रति बच्चों को अभिवृत्ति साधारणतया आधारित होती है। ऑप्शन है आपके पास अनेक अभिभावकों की चित्रवृत्ति पर, दूरदर्शन के प्रभाव पर, अनेक समकक्षियों की अभिवृत्ति पर, उनके सहोदरों की अभिवृत्ति पर। पृथक पृथक समजातीय समूहों के व्यक्तियों के प्रति बच्चों को अभिवृत्ति साधारणतः आधारित होती है। ऑप्शंस आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। Very very most important question. Question number 14 का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनेक समकक्षियों की अभिवृत्ति पर। इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, बच्चों में स्व अध्ययन की क्षमता का विकास किया जा सकता है। बच्चों में स्व अध्ययन की क्षमता का विकास किया जा सकता है। ऑप्शन है आपके पास महान व्यक्तियों का उदाहरण देकर, नूतन साहित्य उपलब्ध कराकर, स्व अध्ययन पर व्याख्यान देकर, स्वयं का उदाहरण प्रस्तुत करके। ऑप्शन आपके पास है दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 15 का करेक्ट आंसर क्या होगा आपको बताना है। बच्चों में स्व अध्ययन की क्षमता का विकास किया जा सकता है, किस तरीके से किया जा सकता है? ऑप्शंस आपके पास हैं। क्वेश्चन नंबर 15 का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, नूतन साहित्य उपलब्ध कराकर। इसका करेक्ट आंसर होगा option number B. Next question, question number 16, उत्सुकता परीक्षण निम्न में से किसका घटक है? ऑप्शन है आपके पास अभिप्रेरणा, रुचि, सृजनात्मकता, बुद्धि। ऑप्शन आपके पास है दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। उत्सुकता परीक्षण निम्न में से किसका घटक है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 16 का दोस्तों करेक्ट आंसर अगर आप जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सृजनात्मकता। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सृजनात्मकता। उत्सुकता परीक्षण सृजनात्मकता का निम्न में से किसका घटक है? मीन्स सृजनात्मकता का घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, बच्चे के संज्ञानात्मक विकास हेतु उत्तम स्थान है। ऑप्शन है आपके पास खेल का मैदान, विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण, सभागार और घर। दोस्तों ऑप्शंस आपके पास हैं, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। अच्छा क्वेश्चन है, बच्चे के संज्ञानात्मक विकास हेतु उत्तम स्थान कौन सा है आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण। इसका करेक्ट आंसर होगा option number B. Next question, question number 18, निम्न में से कौन सा कारक स्मृति से संबंधित नहीं है? निम्न में से कौन सा कारक स्मृति से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है आपके पास अनुभूति, पहचान, धारण, पुनः स्मरण। दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर क्या होगा? कौन सा कारक है जो स्मृति से संबंधित नहीं है? क्वेश्चन नंबर 18 का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अनुभूति। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अनुभूति। नोट कर लें दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, अवधारणा का विकास मुख्य रूप से का हिस्सा है। अवधारणा का विकास मुख्य रूप से का हिस्सा है, किसका हिस्सा है आपको बताना है। ऑप्शंस हैं शारीरिक विकास, बौद्धिक विकास, सामाजिक विकास, संवेगात्मक विकास। ऑप्शंस आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 19 का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से बौद्धिक विकास का हिस्सा है। इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बौद्धिक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, कक्षा कक्ष में शिक्षक व विद्यार्थियों के मध्य संप्रेषण होना चाहिए। दोस्तों आपको बताना है जो कक्षा कक्ष है उसमें शिक्षक व विद्यार्थियों के मध्य किस प्रकार का संप्रेषण होना चाहिए। पाठ्य पुस्तक केंद्रित, विद्यार्थी केंद्रित, उद्देश्य केंद्रित, शिक्षक केंद्रित। ऑप्शंस आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 20 का करेक्ट आंसर क्या होगा? कक्षा कक्ष में शिक्षक व विद्यार्थियों के मध्य उद्देश्य केंद्रित संप्रेषण होना चाहिए। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा option number C. Next question, question number 21, व्यक्तिगत विद्यार्थी एक दूसरे से में भिन्न होते हैं। व्यक्तिगत विद्यार्थी एक दूसरे से किसमें भिन्न होते हैं? ऑप्शन है आपके पास विकास क्रम, विकास की सामान्य क्षमता, वृद्धि एवं विकास के सिद्धांत, विकास की दर। ऑप्शन आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। व्यक्तिगत विद्यार्थी एक दूसरे से भिन्न होते हैं, इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी विकास की दर। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी विकास की दर। व्यक्तिगत विद्यार्थी एक दूसरे से विकास की दर में भिन्न होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, किशोरावस्था में बच्चे किस प्रकार की समस्या का सामना करते हैं? किशोरावस्था होती है जो, उसमें बच्चे किस प्रकार की समस्या का सामना करते हैं? ऑप्शन है आपके पास शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन में समायोजन करना, अपने साथियों से समायोजन करना, अपने माता-पिता से समायोजन करना, पढ़ाई संबंधी समायोजन करना। ऑप्शन आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 22 का करेक्ट आंसर क्या होगा आपको बताना है। दोस्तों अगर आपको हमारा पढ़ाना अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। कम से कम आप वीडियो को 5 WhatsApp Group में शेयर किया करें।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन में समायोजन करना। किशोर अवस्था में बच्चों की समस्या होती है शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन में समायोजन करना। Next question, question number twenty three, निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है। निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है। ऑप्शन है आपके पास मुख्य धारा में डालकर, समावेशित शिक्षा द्वारा, समाकलन द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन आपके पास है दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए किस प्रकार का प्रावधान किया जा सकता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, समावेशित शिक्षा द्वारा। इसका करेक्ट आंसर होगा option number B. Next question, question number twenty four, प्राथमिक विद्यालय के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? प्राथमिक विद्यालय के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? ऑप्शन है आपके पास वीडियो अनुरूपण, प्रदर्शन, समाकलन, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव। ऑप्शन आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। प्राथमिक विद्यालय के बालकों के लिए किसे बेहतर मानते हैं आपको बताना है, ऑप्शंस आपके पास हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, very very most important question, सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को निम्न में से किस विधि की सहायता लेनी चाहिए? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को निम्न में से किस विधि की सहायता लेनी चाहिए? ऑप्शन है आपके पास विचारवेश, व्याख्यानवेश, दृश्य श्रव्य सामग्री, उपरोक्त सभी। ऑप्शंस आपके पास हैं दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करें। सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को किस विधि की सहायता लेनी चाहिए? ऑप्शंस आपके पास हैं, जल्दी से आंसर कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विचार वेश। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को विचार बेस विधि की सहायता लेनी चाहिए। Okay friends, thanks for watching.